हलो एविवान और कैसे आप सभी उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और प्लीज चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा अपने फैमिली दोस्तों की साथ सेर कीजिएगा और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज थोड़ी सी खुसी की बात भी है और थोड़ी सी दुखी मतलब दौनों दौनों चीज़े हैं तो वैसे दोनों ही अच्छी है में लिए वैसे कैसे तो चलिए वीडियो है आप लोग पूरा जरूर देखिएगा थोड़ा सा भी आप लोगों को बता दू कि अभी न साम का टाइम है साम नहीं रात का ही टाइम हो गया मैं अपनी क्लेनिक से आ चुकी हूँ जॉब से बॉस करने वाली सावन तो वो अलग रखते हूं ना तो वो खतम हो गई थी तो ये कुछ छोटी मोटी चीज़ें थी अभी खतम हो गई थी तो में ले आई हूं तो महीने की रासन भी मुझे लाना है तो अभी एक-दो दिन रुकर मैं लेका रहाँगे तो अभी न ये जो म ही बच पाता है क्योंकि एक ही घंटे का टाइम होता है इस बीच मुझे चाही भी पीने होती है और रात का खाना भी तैयार करना होता है तो खेर ये चलिए काम भी करते जाती हूं और खाना जो बना रही हूं आप लोग देखते जाईएगा आप लोगों से कुछ बात भी कर लेते हैं अच्छा लगता है तो अभी ना इस मैं समझ लीजिए मैं नई नई हूं कि अभी देखे कितने देन हो गए थे मुझे इस चैनल को बंद की हुए हुए पूरे सात महीने हो गए थे सात महीने से मतलब मैंने रोक के इसलिए रख लिया था क्यूंकि मेरा मैं आप ल काम करते हैं तो उसमें ऐसा होता है कि अगर हमें कुछ नहीं आता है ना तो मुझे मैं अपनी बात बता रही हूं क्योंकि मैं मुझे ऐसा ही हो जाता है मेरे साथ की मुझे डल लगता है कि कहीं बता है कुछ और गड़बर ना हो जाए क्योंकि एक तो यह जो मतलब हम एक ज तो भी कर रही हूं समझ लीजिए और यहां का कुछ भी है नहीं है कि यहां पर इसका कोई आफिस की कुछ तो जाकर वहां बात कर ली जाए तो एसन है ही नहीं तो इस वज़े से मैं जरा जरा सा करके और बहुत जल्दी डर जाती हूं तो वही गलतियां मैंने करके रख ली थ तब भी नहीं हुआ. तो वसे यही गलत्यों के कारण मैंने साथ महीदे पता नहीं क्यों मैंने बहुत बड़ी गल्ती कर दी कि साथ महीदे से चैनल को बंद करके रखँ दिया था. और मेरा जो मतलब ना एक की फास्ट शटेप जो है बो done हो गया था दूसरा जो मैंने लगाया था तो उसमें क्या हुआ था कि मतलब है ना उसमें absence के कारण वो वता दिया था कि आपका absence है मतलब second step done ही नहीं हो रहा था तो वस इस वज़े से मैं डर गई तो फिर मैंने क्या किया वहीं छोड़ दिया मैंने का सोचा कि बाद में देखते हैं किसी से करवाते हैं कहीं से मतलब पता करते हैं कि कोई मेरा यह जो solution है ना वो कर दे लेकिं मैं सच बताओ ना अपने मतलब अपने इससे मैं बोल रही है इतने experience ये मैंने इतने बड़े बड़े सब technical वालों को सब को बहुत से सबको नहीं कुछ ही लोगों को बड़े बड़े जितने भी हैं सबको मैंने मैसेज किया लेकिन किसी ने रेपलाई नहीं दिया पता नहीं क्यों बोलते तो ऐसा है कि हाँ हम हेल्प कर देंगे ये कर देंगे लेकिन मुझे तो नहीं मिला हेल्प बिल्कुल नहीं मिला तो इसलिए मैंने उम्मीदी छोड़ दी थी फिर मैंने अपने से ही ट्राइ किया एक दो बारों ट्राइ किया था उसी टाइम पे साथ महीने पहले फिर उसके बाद मुझसे नहीं हुआ तो मैंने सूचा इसको अभी रोकी देती हूं क्योंकि मुझसे तो हो नहीं रहा है तो इस वज़े से और गलतियां ना हो जाएं क्रियेट इससे अच्छा इसको रोकी देती हूं क्योंकि बड़ी मुश्किल से मैंने इस पर भी इतना मतलब आप लोगों का इतना सपोर्ट इतना प्यार मिला तो मैंने सोचा कि ये भी हाँ से ना चला जाए वैसे तो इसलिए मैंने इस वज़े से छोड़ दिया था डर की वज़े से तो बस फिर मुझे बाद में पता चला कि वीडियो डालने चाहिए थी रोकना नहीं था वो तो धीरे से मनदब कुछ समय बाद हो ही जाता तो फिर दूसरा ट्रिक जो रहा वो फिर यूज करना था तो आज है ना फिर वही ट्रिक मैंने दूसरा यूज किया तो अभी प्रोसेस पे डाला है लेकिन उसमें भी कितना क्या टाइम लगेगा पता ही नहीं है और नहीं तो ऐसे हो गई हूँ मैं जैसे कि अभी मैं बता रही थी मैं भी अब आप लिगो के लिए कि नई ही यूटूबर बन गई हूँ क्योंकि देखिए साथ मैं पहले छोड़ चुकी और अब मैं फिर से दोबारा बैक आई हूँ तो फिर अभी बहुत से लोग अभी पता नहीं चला है इसमें कि मैं वीडियो डालना स्टार्ट कर रही हूँ कुछ लोगों को पता चल गया है कुछ को नहीं चला और इसमें मैं एक मतलब है मेरे लिए तो सभी बराबर हैं सब मेरे योट्यूब फैमली जितने भी लोग मझे सपोर्ट करते हैं लेकिन एक जो सबस्क्राइबर है ना सच में एक न इन्हें दो तीन हैसे जो सच में बोलते थे अभी भी बोलते हैं कि दस दिन मैंने जब वीडियो नहीं डाले ना तो वो इतना परिसान हो गई थी इतना टेंसन में थी बहुत जादा और एक और मेरी सब्सक्राइबर जो दी दी है ना जिन्होंने मुझे सुरू से इतना जादा मतलब है ना मोटिवेट किया मतलब उन्हो मतलब कैसी भी हो बस वो है ना एक मतलब है ना मतलब वो लगा देती है बस और वो कुछ भी नहीं लिखती है कि कैसी क्या जब हाँ कोई गलती करती हूं या ऐसा होता है ना तब जरूर से वो बोलती है बाकि कभी कुछ वो नहीं बोलती है लेकिन हमेसा वो मेरे हर एक वीड यो वह मुझे ना जब से मैंने चैनल स्टार्ट किया था अपना फ़र्षट वाला का सीस विलोग目前 और इसके बारे में तो ब्हुत अ पूचलिया कि यूप तो फिर चैनल न उनका इनके वाले चैनल लोग600лам ने उनको बताया तो नोना फैमली ब्लॉग भी मतलब पता था और वो वाला पता था पर तीसरा वाला था नहीं था अच्छा चैनल ना एक तो यह है कि मेरा मतलब ऐसा है कि यह मैंने मतलब स्टार्ट करने का मेरी मजबूरी हो गई थी नहीं तो मैं इतने नई चलाती मैं सच बताओं मुझे भी बड़ी टेंसन होती थी तो इसलिए न मुझे मजबूरी में करना पड़ा तो पता है फिर वो दीदी ना पटाक से मुझे मतलब है ना उस चैनल पर भी कनेक्टी किया और मुझे इतनी मुझसे ज़्यादा मैसेच बताओं आप लोगों को मेरे हस्बेंड क बहुत खुसी हो रही थी बहुत ज़्यादा कि अब दीदी आ गई है ना तो अब मेरा चैनल मैं अब अच्छा लाग रहा है क्यांकि वो दीदी ना हर एक वीडियो देखती है हर एक वीडियो में उनका कमेंट आता है बड़ा प्यारा सा कमेंट करती है तो मैं उनका इस वी रिता बिलॉग तो वह दो धिना प्यारा कमेंट करती है और मेरे उस्भेंट उनको जह से हैं नए बहुत अच्छे हैं और कमेंट भी और अच्छा खरती है प्यारा से कुछ गलत नहीं करती हैं तो उनके कारण ना एकदम होसला मिल जाता है बहुत मोटिवेटर मतलब अच्छा लगता है कि चलो कोई आगे की तरफ बढ़ा रहा है तो आप लोग भी सब ऐसा कर रहे हैं मैं किसी देखिए पहले ही बोल दे रहे हैं मैं आप लोग जितने भी है ना सब आप लोग स ऐसा नहीं है कि एक जनके कहने से ऐसा नहीं है सब लोग आप लोग ना बोला तब ही मैं आगे बढ़ा रही हूं बस यह तो आप लोगों को बता दूँ थोड़ी सी जानकारी के हिसाब से तो इस बज़े से फिर मैंने उस चैनल पर मॉनेटाइस तो नहीं हुआ था लेकिन मैंने सोचा चलो इसी को स्टार्ट कर लेते हैं तो आप लोगों को कुछ मैसे ही मिल जाएंगे उस चैनल के बारे में की क्या हुआ क्या नहीं तो बतानी वाली हूँ मैं आप लोगों को तो फैस क्या गलती हुई क्या नहीं तो ऐसे मैंने किसी के कारण नहीं छोड़ा है व मुझे बहुत अच्छा लगता था उसमें भी मनला वो मेरा इतनी महनस से मैंने उसको तीन चार साल दिये हैं और अभी भी नहीं छोड़ा है ना मैं छोड़ सकती हूँ बस यह है कि तोड़ा सा टाइम लगेगा उसमें जो भी मतलब समस्या है वो करने में इसमें उम्मिद लगा ली हूँ कि चलो इसमें करती हूँ थोड़ी सी खुसी इसी बात की हो गई कि चलो इसमें कुछ हो जाएगा मतलब प्रोसेस पे तो गया है अब देखो कितना क्या टाइम लगता है बगवान की मर्जी होगी तो फिर इसी को करूंगी देखती हूँ अगर फिर क्या बोल सकती हूँ बाकी तो अब आप लोग तो देखी रहे होगे कि क्या चल रहा है क्या क्या वलत चल रहा है यूटूब पर बस वैसे ही मैं भी नई नई सी हूँ तो मुझे भी कुछ ज़्यादा आइडिया रहता नहीं है तो कुछ का कुछ हो जाता है खर देती हूँ तो काम आम करके साफ सफाई करके अभी लास्ट मैं थोड़ी सी ये सिमया रखी थी वो मैं खा रही हूँ और आज कर वीडियो यहीं पर एंड करती हूँ